लिजे सुनिए सूरे कांतितर पाठी निराला के लिखे उपन्यास महा भारत के छट्वे भाग भीश्म पर्व को मेरी यानि समीर गोष्वामी की आवाज में भीश्म का युद्ध महावीर अर्जुन व्यू में खड़ी पांडव सेना के अग्रभाग में नंदी घोष रथ पर बैठे हुए विशाल कौरव वाहनी को देखते रहे हिर्दय में किंचिन मात्र भैना हुआ फिर भी युद्ध वाला उत्साह ना रहा देखा महा रथ भीश में पिता में कौरव वाहनी के प्रधान नायक अग्रभाग में स्थित हैं उनके विशाल सौरण रथ के पार्षों में रथ ही दुशासन है कुछ दूर पर मुक्ताओं की जालरदार मनी और लालों से जड़े सुन्दर रथ पर कौरव राज दुरियोधन है पास आचार द्रौन और अश्वत्थामा एक एक करके अरजुन ने सभी कौरव और आमंतरित संबंधियों को देखा साथ साथ ये विचार पैदा हुआ कि ये सब अपने ही भाई और कुटंब है युद्ध इन्हीं के साथ है युद्ध का परणा मृत्यू है अपने जनों की मृत्यू जिस राज्ज के लिए ये युद्ध हो रहा है वो भाईयों की मृत्यू से प्राप्त होगा ऐसी राज्ज को ले कर क्या होगा ये राज्ज तो वास्तों में तब तक शमशान हो जाएका महावीर पार्थ इस परिणाम पर काप उठे सजनों की मृत्यू से इस्त्रियां विद्वा होंगे व्या भीचार बढ़ेगा वन संकर पैदा होंगे पित्रों के तरपन श्रद्धादी लुप्त होंगे दौनों लोग भ्रष्ट होंगे अधर्म फैलेगा फिर युद्ध अधर्म का परणाम होगा ऐसा कदापी उचित नहीं ये विचार करते ही महावीर पार्थ का उत्साह जाता रहा स्ने से दुर्बलता दुर्बलता से हर्थकंप हर्थकंप से बहे स्वेद नेराश निर्वीरता आदी जारी हो गए गांडीव हाथ से छूट कर गिरने को हुआ ऐसे समय कृष्ण ने उनकी ओर देखा उन्हें मोह की स्थिती में देखकर कृष्ण को आश्चिर हुआ एन मौके पर ऐसे शितिल क्यों पड़े पूछने पर अरजुन ने युद्ध से होने वाले परणाम की तस्वीर खीचते हुए कहा ऐसा युद्ध करना अधर्म है इसी चिंता से मैं दुर्बल पड़ गया हूँ भगवान कृष्ण ने उन्हें उनका धर्म समझाया और गीतों पुदेश किया कर्मियों की महत्ता के साथ धर्म की सुक्ष्म बातों का ग्यान हो जाने पर भी अर्जुन का महदूर ना हुआ तब श्री कृष्ण ने कहा अर्जुन तुम धाता नहीं हो निमित्त हो तुम्हारा किया कुछ न होगा होनी पहले हो चुकी है तुम्हे केवल अपने शात्र धर्म के अंसार चलना और इस युद्ध से अशस्वी होना है अधर्म के कारण कौर्वों का नाश हो चुका है युद्ध उसी का निमित्त है तुम्हे विश्वास न हो तो देखो भगवान कृष्ण ने अर्जुन को विश्व रूप दिखाया वो विराट रूप देखकर अर्जुन कापने लगे देखा जैसे जलती हुई एक विशाल लौकी ओर चारो ओर से कीड़े आते और समाते हुए भस्म होते रहते हैं उसी तरह समस्त कौरव हो रहे हैं कृष्ण के मुख में उसी तरह समा रहे हैं जैसे सैक्णों हजारों लाखों नद नदियों का प्रवा अर्जुन को होश हुआ और भगवान कृष्ण की उन्होंने स्तुती की कृष्ण का ये कहना कि आत्मा अमर है इसके लिए शोक करना उचित नहीं अर्जुन अच्छी तरह समझे और भगवान में कर्म फल का विसर्जन कर आसन ने युद्ध को धर्म समझ कर गांडीव धारन किया मित्र की स्फूर्ती देखकर श्री कृष्ण प्रसन हुए युद्ध का प्रारंभ देखकर धर्म पुत्र युदिष्ठिर से न रहा गया वो आवेश में आकर रथ से उतर कौरव वाहनी की ओर पैदल चले भीम को शत्रों के सामने इस परकार न तो होते बड़ी लज्जा लगी और वो हिर्दाय से बहुत आहत हुए अरजुन को भी धर्म राज का ये आचरन अच्छा न लगा उन्होंने महराज युद्धिष्ठिर को पकार कर कहा भी महराज इस परकार आसन्य युद्धि के समय खाली हाथ और पैदल आप शत्रों के बीच जा रहे है भीम सेन ने कहा महराज आप हमें लज्जित कर रहे है नकुल और सहदियों ने कहा महराज आप हमें छोड़ते हुए कहा जा रहे है दीर धर्म पुत्र ने किसी को कोई उत्तर न दिया सीधे भीश्म के रत की ओर चलते गए श्री कृष्णन ने पांडवों से कहा आप लोग कुछ देर परतिक्षा कीजे धर्म राज युद्ध में भी धर्म की बड़ाई देने जा रहे हैं गुरु जनों को प्रणाम करने के उद्धेश से युद्धिष्ठिर को आते हुए देखकर कौरवों में भी तरह तरह की कपोल कल पनाये चलने लगी किसी ने कहा युद्धिष्ठिर पहले से डर पौक है हमारी सेना देखकर घबराया है किसी ने कहा हाँ इसलिए भीश्म के सामने जा रहा है जान बक्षवानी की महलत दीजे तो हम लोग फिर वन चली जाएं किसी ने कहा बड़ा चालाख है पितामह को मिलाने जा रहा है जानता है पितामह की बराबरी का शूर कोई है नहीं लोहे के चने होगी लडाई थोड़ी देर में, कहीं अरजुन ही काम ना आ जाए, इसलिए कहने जा रहा है कि कृपद रिष्टी रखें। इसलिए धर ही से मुझे युद्ध करना होगा। परंतु तुम निश्चिंत रहो, धर्म की शक्ती अजे है और अरजुन शक्ती संचय में मुझसे भी आगे बढ़ गया है। मेरी इच्छा मृत्यु है, मैं समय पर ही प्राणतियाक करूँगा। तुम्हें इसके बाद आने क समय प्राप्त होगा। आना, तब मैं तुम्हें धर्म उपदेश दूँगा। चिंता न करो। तुम्हारे सहाय कृष्ण है, विजय तुम्हारी ही होगी। धर्मराज वहां से आचारे द्रोन के पास गए और वहां से कृपाचारे के पास। ब्रामनों ने भी युदिष् से निकल कर पांड़ों में आ मिला। उसे हिर्दाय से लगाती हुई युदिष्ठिर ने कहा, भाई, तुम दादाजी के धार में कुत्र हो, समय पर तुम ही उनके काम आओगे। युदिध की भेरी भजी। दोनों और के सेना पतियों ने शंक बजा कर अपनी सेना को सजग किया। हर मौके के सेना, पती, रथी, गजा, रोही, सवार और पैदल, शूर, सामनत सामने देखने लगे। महावीर पार्थ पांच जन ने ठूक कर अपनी सेना को कौरववाहनी के आकरमन से होश यार करके एक दृष्टी से महावीर भीश्म की गतिविदी देखने दुष्टासन के साथ भीश्म के सामने बढ़ते ही, महावल भीब्ष ने सिंगनात किया और लुष्टासन को रोका। अरजुन बाजू से भीश्म पर आकरमन करने लगे। भीश्म किनारे से ही अरजुन के तीर काटते हुए दुष्टासन की सहायता करती रहे। भीम बहुत दिनों से कृध समय की प्रतिक्षा में थे एकाएक सिंग विक्रम से शत्रू पर तूटे उस प्रलाई की तूफान का वेग दुशासन के लिए संभालना दुशकर होता अगर महारत भीश में सहायता न करते होते भीश में की शिप्रता देखने लाइक थी एक और महावीर अरजुन के अव्यर्थ प्रकरतीरों को काटते थे दूसरी और मुहर मुह दुशासन पर होते हुए भीम के प्रहारों को रुक कर उसे बचाते थे ये जैसे दुर्धुर्ष भीमा अरजुन के साथ अकेले भीश म का समर था महासमुद्र की उठती तरंगों की तरहे दुर्जय पांड़ा उसेना सुद्रढ कॉरा उसेन तट को बार बार तोड़ने का उद्यम कर रही थी साथ भीम प्रभंजन का काम करते हुए सेना को सिंगन आदों से प्रोच साहित करकर भीश म की और बढ़ते हुए देखते देखते दोनों और की सेना एक दूसरे से भिड़ गए हाथी से हाथी घोड़े से घोड़ा पैदल से पैदल घमासान समर होने लगा धनुशों की टंकार, हाथीों की चिंगार, घोड़ों की टाप और हिनहनाट रतों का घंटा नाद, वीरों का सिंगनाद और रतियों की शंक ध्वनी चारो और चागए साथी ऐसी गर्द उठी की सामने लड़ने के सिवा सेना को अपने पराय का ग्यान न रहा दोनों और काफी से नकाम आ गए, भीश्म से अरजुन, दुरियोधन से भीम, मदर राज से युधिष्ठिर, भगदत्त से विराट और कृत वर्मा से साथ्तिकी लड़ रहे थे युध का तीसरा पहराने को हुआ, पांड़ प्रबल ही पढ़ते गए, देखकर भीश्म ने सारती को रथ बढ़ाने के लिए कहा, दुश्यासन और रथी साहयकों को अरजुन को रोकने के लिए कहकर, भीश्म का रथ चक्कर काटने लगा, अरजुन मतलब समझ गए, भीश कमजोर है, सिर्फ अरजुन पुत्र अभी मन्यू इस भाग की रक्षा कर रहा है, थोड़ी सी सेना लिये हुए, भीश्म ने उसी भाग पर आक्रमन किया, सुभद्रा कुमार अभी मन्यू पिता के समान वीर था, उसने महारत भीश्म की गतिरों के दौना में बान वर्षा ह अभी मन्यू भीश्म से भी अधिक शिप्रहस्त था, उसने देखते देखते भीश्म का धनुश काट दिया और कई तीर मारे, दूसरा धनुश लेकर भीश्म ने अभी मन्यू के सार्थी को घायल कर दिया, उत्ते जित अभी मन्यू ने तक्षण भीश्म के विशाल रत के ध्वज दंड काट दिये जिन में बहु मूल रतना भूशन लगे हुए थे। सेना पती की पताकाओं के गिरते रत को दूर से न पहचाना जाने लगा। इससे कौरव दल में हाहा कार मच गया। कई रती बढ़कर भीश्म को खोचते हुए पहुँचे और एक साथ अभी मन्यू पर प्रहार करने लगे। इस समय तक अभी मन्यू के प्रहारों से व्रद्ध पिता महें अत्यंत उत्तेजित हो गए थे। बालक की शिप्रता असह हो रही थे। अभी मन्यू को कई रतीयों से घिरा देखकर पांडव सेना ने पुकार की पास के रती सहायता के लिए बढ़े। अभी मन्यू कौरवों के सभी रतीयों से लड़ रहा था। यतावश्यक दोनों हाथों शर संधान करता हुए। भीश माश्यर चकित थे। इतनी तेजी उन दर से बढ़कर शल्ले ने रोका, दोनों में युद्ध होने लगा, उत्तर हाथी पर था, शल्ल का तीर लगते ही हाथी बिगड़ गया और शल्ल के घोड़ों को मार डाला। शल्ल को इस पर क्रोधा गया और बैठे ही बैठे उन्होंने एक ऐसी शक्ति मारी की वो उत्तर क वर्म को पार करके हिर्दे में समा गई, वहीं उसी वक्त उत्तर को मार काम आ गए, फिर शल्ल ने उत्तर के हाथी को भी मार डाला और क्रित वर्मा के रथ पर जाकर बैठे, इस घटना से पांड़ो सेना इस तंभित और शोका को लोकर अन्न मनस को हुई कि भीश्मन ने बह पक्ष पर आक्रमन किया, पांड़ो सेना व्यू छोड़कर हटने और कटने लगी, संध्या हो रही थी, समय जानकर अर्जों ने युद्ध बंद करने का शंख बजाया, उधर भीश्मन ने भी शंख ध्वनी से युद्ध समाप्ती की सूचना दी, लडाई बंद हो गई, युद्ध में विजय पानी की उसकी आशा बद्ध मूल हो चली, वो अपने भाईयों के साथ सुरापान करके आनंद मनाने लगा, और बार बार पितामह भीश में की युद्ध कौशल की प्रशंसा करने लगा, कि किस तरह वो शत्रू सेना विनाश का मौका देखते फिर रह जब उसने इनके घोडे मार दिये, तब इन्होंने उसके मालिक को मार गिराया, और फिर उसको भी उसी रास्ते भेज दिया, मज़ा ये कि ये सब बिना घोडों के रथ पर बैठे बैठे किया, काम समाप्त कर इतमिनान से उठकर दूसरे रथ पर गए, पांड़व संतप्त थे, सेना में भै, युदिष्ठिर, हताश, भीम और अरजुनिस्थिर, विराट, अत्यंत शोका कुल, युदिष्ठिर ने कृष्ण से विनाई पूरवक कहा, यादवपती, आज की युद्ध को देखकर मेरा विश्वास द्रढ़ हो गया है, कि पिता महा अजे है, उनके स अगे संबंध ही, इस प्रकार युद्ध में हत होते रहे, तो राज पाट लेकर हम क्या करेंगे, ऐसे राज जिसे अपने प्रिये जनों के प्राण और सुख साचंद अधिक मूल लिके है, ऐसे राज जिसे वन्श्रेयस कर है, अब इस युद्ध की आवशक्ता नहीं, धर को वीर गती से स्वर्ग प्राप्त हुआ है, इस युद्ध का अर्थ केवल युद्ध नहीं, धर्म राज जी की स्थापना है, पांडवों और पांडवों पक्ष वालों के लिए ऐसे युद्ध में प्रानक होना चिंता जनक बात नहीं हो सकती, रही जाय की बात, ये निर अर्ष्ट द्युम्न और साथ्तिकी कौरवों के किसी भी महारत से सरकश हैं, पुना एक दिन में ऐसी युद्ध के भविश्य का निरणा नहीं हो सकता, आप पीछे हटेंगे, तो ये आपका धर्म से डिगना होगा, ये कदापी आपका कर्तव नहीं कहा जा सकता, आप इस देखते चलिए, यदि ये भाव रखेगा, तो आपकी सेना का दिल और बैठ जाएगा और इसका परणाम अधिक सेना नाश के सिवा और कुछ न होगा, कृष्ट के कथन का द्रश्ट द्युम्ने ने समर्थन किया, महाराज विराट को भी सांतों ना मिली और बदले के दोनों तरफ की सेना अपने अपने वियू में, सेनपती की आग्या के अंसार सन्निविष्ट हो गई, और युद्ध के लिए आदेश की बाट जोहने लगी, आज अरजुन की और ही छटा थी, भीम से उनका निश्य हो गया था कि वो पितामह की गती रोकेंगे और भीम शत् पक्ष में पैठ कर सेना संगार करेंगे, सात्य की भीम के सहायक होंगे, इसके अंसार सामने अरजुन का विशाल नंदी घोश रथ था, जिसकी धोजाए प्रभात की वायू से मंद मंद लहराती हुई, अपनी सेना को बढ़ने के इंगित से उतसाहित कर रही थी, दाहिन भ अच गया, हाथी घोडे रथी और पदातिकों की श्रंखला से श्रंखला मिल गई, सूर्योदय हुए, भीशम और द्रश्टत द्युम्ने ने शंक ध्वनी से युद्ध की सूच न दी, अरजुन के रथ की और रथ बढ़ने के लिए भीशम ने सारती से कहा, दोनों पक्ष कोरवों की सेना में पैठे और एक और से संघार करने लगे, उनकी गदा के प्रहार से बड़े बड़े हाथियों के मस्तक कुम्ब की तरह फूटने लगे, एक एक वार में कितने ही पैदल काम आने लगे, पूरा एक पक्ष कमजोर पढ़ गया, रथ घोडे हाथी और पैदल अपने दूसरे पक्ष की और भागने लगे, इस समय भीश्म की उस तरफ निगाह गए, भीम को सेना नाश करती हुए देखकर उन्हों ने उधर रथ बढ़ाने की आग्या दी, कौरवों की दूसरे रथियों ने बढ़कर अरजुन को रोका, भीश्म ने पहुंचते ही भी भीम के पार्श्वे रख्षकों के घोड़ों को मार डाला, देखकर सातकी ने ऐसा तीर मारा कि भीश्म का सारती गिर गया, सारती के मरने से घोड़े भड़क कर रथ लेकर भग चली, भीम सातकी के रथ पर आकर बैठे, भीश्म के अद्रिश्य होने पर कौरवों में हाहाक संध्या का समय था, अरजन और द्रोन ने शंक बजा कर युद्ध बंद किया, तीसरे दिन फिर युद्ध प्रारंब हुए, पर पांडवों के सामने कौरवों की ना चली, इस दिन भी कौरवों की सेना को बड़ी शती पहुची, यद्धे भी भीश्म कम सेना संगहार नही करते थे, फिर भी अध्यरे के कारण दुरी उधन को मालूम देता था कि पांडव प्रबल पड़ रहे हैं, और ऐसा अक्रम रहा, तो कौरवों की हार होगी, गिलानी से भर कर रात्री की समय वो भीश्म के शिविर में गया, और उदास होकर कहने लगा, पितामह, पांडव युद्ध में जैसा पराकरम दिखा रहे हैं, उससे हमारी सेना को अधिक शती पहुंच रही है, आप पांडवों पर इसने करते हैं, इसलिए जी लगा कर नहीं लड़ते, आप दिल से पांडवों की विजए चाहते हैं, महावीर भीश्म खुब्ध हो ठे, बोले, दुरिय इतना हुए, उन्होंने अपार ध्यरे प्राप्त किया है, साथी शिक्षा भी ग्रहन की है, फिर भी तुम इतने चिंत इतना हो, मैं तुम्हारे लिए अथा साध्ध प्रयतन करूंगा। बड़े बड़े रथी भीश्म के सामने ना टिकने लगे, पांडव दल में हाहकार बच गया, महावीर अरजुन भी इसका कुछ प्रतिकार ना कर सके, देख कर श्रीकरण से ना रहा गया, बढ़ावा देती हुए बुले, पार्थ तुम क्या देखते हो, तुम्हारे सामने भीश्म को रोको, श्रीकरण की उत्तेजना पूर्ण बातों से अरजुन जैसे होश में आए, अब तक भीश्म का जैसे अपार समर कोशल देखते रहे थे, गांडीव में कठोर टंकार कर तीक्ष्ण अश्यर योजित किये, पितामाय की हस्त लागवता के आगे, पार्थ ज जोश लहराने लगा, अन्याने रथी अरजुन की पार्श रक्षा के लिए बढ़ाए, कौरवत बुद्धी होकर पार्थ का शरक्षेप देखने लगे, भीश में के सहस्त्र प्रेयतने करने पर भी अरजुन ने संध्या होते होते कौरवों की विशाल सेना का नाश कर डाल थी, वो घर बैठे महाँ भारत युद्ध का महाराज दृतराष्ट से वर्णन करते थे, उत्रुत्तर कौरवों की हार हो रही थी, सुनते सुनते महाराज दृतराष्ट एक दिन शुद्ध हो उठे, कहा, संजय तुम ये क्या कह रहे हो, पांडव की अलुहे के हैं और कौर पांडवों से जादा है, फिर भी कौरव परती दिन हारते जा रहे हैं, कहते हो, जरूर तुम पांडवों का पक्षपात करते हो, नहीं महाराज, सेयत स्वर से संजय ने उत्तर दिया, पांडव तपस्वी होने के कारण बलवान पड़ते हैं, उनकी तरफ धर्म की शक्ती ह अस्तु महाभारत युद्ध में करमशास साथ दिन पूरे हो गए, आज आठवे दिन का युद्ध है, दोनों दलों के सेनापती अपनी अपनी सेना को सन्निविष्ट करने लगे, दोनों तरफ से तुमुल कोलाहल और सिंगनाद पर सिंगनाद उठने लगे, इसी समय अरज इरावान का आकरमन समालना मुश्किल हो गया, सेना व्योह छोड़ छोड़ कर भागने लगी, चारोर हाहकार उठने लगा, सहायता के लिए पास के रथी दोड़े, शकुनी की सेना निकट थी, इरावान को रोकने के लिए बढ़ी, पर उलूपी पुत्र की कठोर मारों से उसके भी पैरों खड़ गए, पीछे गानधार थे, आगे बढ़े और इरावान को घेर कर भीशड़ युद्ध करने लगे, इरावान का शरीर क्षत विक्षत हो गया, शत्रु पक्ष को जोर मारते देखकर इरावान कृद्ध हुआ, और दूने उत्सा से सेन संचालन करता हुआ युद्ध करने लगा, गानधार भी इस बार आक्रमना समाल सके, कितने कट-कट कर खेत रहे, बाकी मैदान चोड़ कर भग खड़े हुए, शकुनी कौरवों की सहायता से किसी तरह बच कर भगे, समझत कौरव दल में तरास फैल गया, इसी समय दुरुय उधने भीम से मारे गए, बक के पुत्र राक्षस आर्श श्रंग को इरावान से लड़ने के लिए भेजा, राक्षस ने सोचा समुख समर ठीक नहीं, क्योंकि इरावान बलवान है, इस से माया समर करना चाहिए, ये सोचकर वो आकाश मार्ग से युद्ध करने लगा, ये माया इरावान क भी आती थी, वो भी आकाश मार्ग पर पहुँचा और उसी कोशल से राक्षस से लड़ने लगा, ये समवाद अब तक पांडवों के पास पहुँचा, वे लोग इरावान को साहिता भेजने की बात सोचने लगे, इसी समय राक्षस ने सम्मुहन विद्ध्या से इरावान क को महित करके उसके प्रान ले लिए, इसी समय भाई की साहिता के लिए भीम सेन का पुत्र घटोत कच भेजा गया, इरावान का प्रानांध हो गया है, देखकर उसे अपार क्रोध आया और कौरवों की सेना का संगार करने लगा, बड़े बड़े वीड राक्षसों की सेना न प्रलाई की बाढ़ की तरह चारो ओर से कौरवों को घेर लिया, महराज दुरियोधन बीच में पढ़ गया, घटोत कच की राक्षस सेना का बड़ी वीडता से उन्होंने मुकाबला किया, लेकिन राक्षसों की मार के सामने उनके पैर नटिके, उधर क्रोध में आकर घटो और द्रोन ने सहायता की, तब दुरियोधन की प्राण बचे, इरावान की मृत्यू से अरजुन शुब्द हो ओठे, और बड़ी ततपड़ता से कौरवों का मुकाबला करने लगे, उनके प्रहत प्रखरतीरों से हजारों की संख्या में कौरव सेना धराश आई हुई, कौ दुरियोधन विजाई की आशा छोड़कर कौरवों की जीवन के लिए संख्या करने लगा, इस समय भीशम अरजुन के सामने आए, लेकिन कुरुध पार्थ के सामने आज उनकी भी न चली, देखते देखते अरजुन ने कौरवों की फिर भी काफी से न मार थी, इस समय सू देखकर बेचेन हो रहा था, शिवर पहुंचते ही वो करने के पास गया और दुखित होकर युद्ध के परणाम पर कहने लगा, पांडव पर बल पड़ रहे हैं, कौरवों की अधिक सेना मारी जा रही है, ये सुनकर करने आश्वासंदिया के भीशम का निपात होते ही, उ महा से कुछी दूर पितामह भीशम का शिवर्था, खिन्ने चित्त दुर्योधन पितामह के पास पहुंचा और स्वार्थवष विनमरता पूरवक प्रणाम कर बूला, पितामह, आप संसार के सरवश्रेष्ठी युद्धा है, आपका विक्रम देउताओं को भी आतंक ग्र हो रहा है, अरजुन हजारों और लाखों की संख्या में कौरव सेना का नाश्कार डालता है, परन्तु आप इसका प्रतिकार नहीं करते, अगर पांड़ों का भीतर ही भीतर पक्ष समर्थन ही आपका उदेश है, तो आप आग्या दीजे, सेना प्रतित्त व करन को दिया जा है, सैयत स्वर से बोले, वत्स, तुम जैसे मित्रों में पड़े हो, तुमारी बुद्धी नश्ट हो गई है, योध्ध तब तक धैरे के साथ ही युद्ध करता है, जब तक युद्ध का फल सामने नहीं आता, इस युद्ध में पांड़ों सेना का कम संगार नहीं हुआ, परंतु तुम्हारी तरह पांड़ों अधीर नजर नहीं आते, वे प्रति दिन जिस धैरे से युद्ध करते हैं तुम देखते ही हो, पांड़ों ने जो सेहन शक्ती अरजित की है, उसका संसार में जोड नहीं, वे उदार भी हैं, तुमें इसका भी परचाएवे वनवास क समय दे चुके हैं, रही बात कर उनके सेहन पतित्तिव की, सो उनकी वीरता विराट नगर में तुम प्रत्यक्ष कर चुके हो, जाओ, विश्राम करो, कल के समर में हम पांड़ों की भैंग कर स्थिति कर देंगे, दूसरे दिन उशहकाल दोनों की सेनाएं, वर्म, चर्म, अस गदादी अस्त्र शस्त्र धारण कर समर्ख शेत्र में खड़ी हुई, भीश्म ने सर्वतोय विहू और अर्जुन ने अर्द चंद्र विहू बना कर अपनी अपनी सेना को शंखलित किया, पश्या सेनापतियों के इंगित से युद्ध का प्रारंब हुआ, महारत अर्जु उनका दुर्जाए वेग शत्रु पक्ष न सेहन कर सका, उनके अवे अर्थ तीरों ने कौरवों की सेना के पैरों खाड़ दिये, देखते देखते एक तीर दुरियो धनके भी लगा और वो वहीं मूर्चित हो गया, आज की युद्ध का भी विपरीत फल देखकर महावीर भीश्म अस्तिर हो गए, उनके अधर फड़कने लगे और शरासन सम्हाल कर तीक्षणतर तीरों से उन्होंने अर्जुन पर आकरमन करना शुरू कर दिया, वो प्रबल आकरमन दक्ष धनवी पार्थ सम्हाल नहीं सके, भीश्म ने देखते देखते रंख शित्र का समस्त आ लगी, उन्हें संवरन करना अर्जुन के लिए दुश्कर हो गया, तीरों से नंदी घोश इस तरह आच्छन हो गया, कि पांडवों तथा पांडव सेना की दृष्टी में ही ना आया, पांडव दल में हाहाकार मच गया, इधर भीश्म अपूर्व शिप्रता से शर्योजन और निक्षेप कर रहे थे, तीरों की चोटों से अर्जुन घायल हो गए, क्रिश्न के अंगे भी जरजर हो गए, अश्यों की गती अवरुद्ध हो गई, अर्जुन से प्रतिकार करती ना बना, इसी समय भीश्म ने हजारों की संख्या में पांडव सेना का संघार कर दिया कौर्वों में बड़ा उत्साह उम्रा, पांडव किंकर्तवे विमूर हो गए, उन्हें जैसे प्रले दिखने लगा, क्रिश्न मन में शंकित हुए, जब अर्जुन से कुछ करते न बना और पुना पुना भीश्म पांडव वाहनी का नाश करने लगे, क्रिश्न भी तीरों का पहिया देख, उसे उठा कर भीश्म को मारने के लिए दोड़े, क्रिश्न का भाव देखकर, लज्जे तो हो, रत से उतर कर अर्जुन भी दोड़े, और क्या करते हैं आप, आप मेरा अपमान करा रहें, कहते हुए क्रिश्न के पैरों से लिपट गए, भीश्म वो दिव मूर्ति देखकर, भाव से गदगद होकर इस्तुती करने लगे, श्री कृष्न का क्रोध शांत हुआ, वो पुनहा अपने रत पर वापिस आए, संध्या समय फिर युद्ध इस्तगित किया गया, प्रातहकाल युद्ध का नवा दिन था, भीश्म ने सर्वतो भर्द्र और युद्ध श्ठिर ने महा व्यूग की रचना की, सूरी की किरन फूटने के साथ दौनों और के सैना पतियों ने शंख द्वनी द्वारा युद्ध करनी की सूचना अपने अपने पक्षवालों को दी, फिर क्या, वीरों के दर्प पून सिंग नादों, गोडों की टापों रथों की घरगराट से प्रित्वी देहलने लगी, गजारोही, अश्वारोही, रथी और पदादिक अपने अपने प्रतिद्वंद्वी से मूर चले कर डट गए, तुमुल कोला हल से युद्ध शेत्र पून हो गया, बाएं पक्ष में अभी मन्यू था, वीर बालक अगम स कोई विरत होकर भागा, कोई चोट खाकर, कोई मूर्चित होकर सार्थी द्वारा ले जाया गया, अभी मन्यू की अध्भुत वीरता देखकर भीश्म कृद्ध हुए, और सारथी से रथ बढ़ाकर अभी मन्यू के सामने करने के लिए कहा, अरजन बड़ी तत परता से बढ पूचना हो सकी, वो बीच में ही रोक लिए गए, लेकिन महावीर भीश्म अवरुद्ध होने पर भी पूर्ण शक्ती से अपनी बाधा पार करने का उपकरम करने लगे, आज अरजन भी पूर्ण रूप से चेतन थे, दोनों में महा समर होने लगा, अविराम वर्शा की तर महावीर भीश्म का वेग अरजन न रोक सके, उनके हाथ पिछले दिन की तरह शिते लो चले, पलक मारते भीश्म अरजन के बाणों का जवाब दे कर पांडवों की सेना का संगार करने लगे, ये खिप्रता देखकर अरजन चिंता करते हुए सोचने लगे, महावीर भीश्म होकर लोटे, रात के समय समस्त पांडव एकत्र होकर कृष्ण से मंत्रना करने लगे, युधिष्ठे ने कहा, कृष्ण अब संग्राम में विजय न होगी, पिता मैं भीश्म जिस उग्रता से संग्राम कर रहे हैं, इस से पांडवों की सेना का बहुत जल्द नाश जान केशव, अब आप इही उपाए बतलाईए कि महारत भीश्म से किस प्रकार संग्राम करके विजय प्राप्त की जाए, कृष्ण कुछ देर तक सोचते रहकर बोले, महराज, भीश्म केवल महारत ही नहीं, महामती भी है, मेरी राय में हम सब लोग उनके शेविर में चलें, औ और उनी से उन पर होने वाली विजय का उपाए पूछे, शिरी कृष्ण की ये सलाहे लोगों को बहुत पसंद आई, और सब उसी वक्त उठकर चलने को तैयार हुए, भीश्म आराम कर रहे थे, शिरी कृष्ण और पांड़ों पहुंचे, शिरी कृष्ण को देखकर प्रस सदा दुर्देओं के बादल चाहे रहे, इस समय भी वे कटते नहीं नजर आते, कुरुक्षेत्र युद्ध का परणाम हमारे लिए कदापी अच्छा नहोगा, कारण आपको परास्त करना पांड़ों की ही क्या, विश्व की शक्ती के बाहर है, आपके सेनपतित्वें में क करनाश प्राप्त करने की जगह है, हमारे लिए पुनहा वनवास को जाना उत्तमार गहें, युदिष्ठिर नमर शब्दों में ये निवेदन कर भीश्म की आग्या की अपेक्षा में एक टेक उन्हें देखते रहे, धर्मराज युदिष्ठिर की ऐसी सरलोकती सुनकर पा चुका हूँ, कौरव पक्ष तब तक अजे है, जब तक मैं हूँ, परन्तु वत्स संसार का रहस देखो कि मुझे वो पक्ष गरहन करना पड़ा है, जो असत्त है, मेरी आखों के सामने सत्त अमर यादित हो, ये मेरे लिए लज्जा की बात होगी, इसलिए मेरा मन संसार से हट चला है, पुनहा मैं जानता हूँ, इदर की दो रोज की लड़ाई में पांड़ पक्ष बहुत इक शती गरस्त हुआ है, परन्तु मुझे ये सोच कर और लज्जा होती है, कि शस्त्र विद्या में अरज्जन मुझे से अधिक समर्थ होने पर भी, विपत्ती के समय, मैं इस संसार से अब विदा होना चाहता हूँ, मेरे स्थान पर अरज्जन मेरे वंश का मुख उज्जल करेगा, सुनो, मैं अपनी मृत्यू का भेद तुम्हें बतलाता हूँ, तुमारी सेना में दुरुपद का बेटा शिखंडी पहले का इस्त्री है, मेरे वद के लिए उसने शिवजी की तपस्या की थी, उसे वर मिला है, दुरुपद के घर वो पैदा हुआ था, कर्ण्या रूप में, लेकिन एक दानाओ के वर से वो फिर पुरुश रूप में बदल गया, परंतु पूर्ण रूप से अभी तक उसका इस्त्रीत्व दूर नहीं हुआ, वो देखकर मैं अस्त्र गरहन नहीं करूंगा, यदि उसे सामने करके अरजुन मुझ पर शरक शेप करेगा, तो अधीर होकर निशस्त्र बे प्रांट छोड़ने को विवश होंगा, पंडवों ने पितामय की पैरों पढ़कर प्रणाम किया और चलने की आग्या मागी, प्रसन प्रवों के अग्र भाग में भीशम और पांडवों के भीम थे, नकुल सैदे और साथ्तिकी उनके रक्षक, अभी तक महावीर अरजुन का रत अद्रिश्य था, भीम के आक्रमन से कौरवों में पहले कुछ हल चल हुई, लेकिन भीशम के सामने आ जाने से जाती रही, दु बड़े बड़े रती और महारती का मैदान मारा गया, भीम कुछ देर अड़े, लेकिन बाद को खड़ गए, उनके साहएक भी कट छट गए, पांडव दल में तरास पैदा हो गया, साहएता की चारोर से पुकार उठने लगी, बिना साहएक सेनापती के दल विचलित होकर भ लगने की तो बात क्या, शिखंडी के उन तीरों से उनका वर्म भीना बिंधा, वे मूँ फेरे हस्ते रहे, इसी रत पर पीछे अरजुन बैठे थे, कृष्ण ने कहा, पार्थ तुम तीर मारो, शिखंडी के तीर भीश्म का वर्म भेद नहीं कर पा रहे, कृष्ण, अरज प्षत्री के लिए कायरता है, मैं शिखंडी के पीछे रहे कर, निरस्त्र भीश्म पर कैसी बान वर्षा करू, सशस्त्र भीश्म को कोई शक्ती पराजित नहीं कर सकती पार्थ, कृष्ण ने कहा, भीश्म स्वयम ऐसा करनी के लिए कह चुके है, तुम उनकी आग्या पालन करो, सब समय एक धर्म एक ही प्रकार काम नहीं देता, ये समझोता भीश्म से नहीं, कौरवों से है, भीश्म ने जब कौरवों का पक्ष लिया, तब समझना चाहिए कि उन्होंने अन्याय को प्रश्रे दिया, क्योंकि द्रौपदी पर राज सभा में जो अन्याय हुआ है, वो भीश्म भली भाती जानते हैं, विराट के हां भीश्म भी गए थे गवचुराने, लेकिन इस अधर्म को भीश्म ने अधर्म नहीं, धर्म माना है, क्योंकि वो राजा की आग्या समझ कर मानते आए हैं, वो अपनी विमात असत्त्यवती से प्रतिग्या कर चुके थे कि राज सिग्गासन की रक्षा करेंगे उनके वंश में कोई राजा हो उसकी रक्षा ही भीश्म का धर्म है इसलिए तुम भी अपना धर्म पालन करो भीश्म को मारो सुनकर कृद्धरजुन गांडी में तीक्षन शर की योजना करने लगे मारने लगे तीर वर्म भेट कर पिताम है के जीरन शरीर में चुब गया वो समझ गए ये शिखंडी का नहीं उनी के महारत नाती का तीर है इस परकार तीर पर तीर विद्ध होते हुए भीश्म को जरजर करने लगे अभी तक दोनों और युद्ध हो रहा था इसलिए भीश्म की दशा की तरफ किसी पक्ष का ध्यान न था जब भीश्म का शरीर तिल-तिल बिद्ध हो गया तब वो बैठे न रह सके रथ से लड़क कर प्रित्वी पर आ गए और चुबे तीरों के कारण उन्हीं पर रह गए मिट्टी में उनकी पीठ न लगी भीश्म के गिरते ही दोनों दलों में हाहाकार मच गया लड़ाई बंद हो गई दोनों पक्ष के बड़े-बड़े सेनापती भीश्म को देखने के लिए रत हाथी गोड़ा छोड़कर पैदल दोड़ पड़े चारों ओर से कौरव पांड़ा और राजा महराजा गेर कर खड़े हो गए दुरियोधन को जान पड़ा अब कौरवों का अंता गया युदिश्टिर भी शोक से उद्विग्न खड़े थे भीश्म ने कहा सिर लटक रहा है इसके लिए उपाए होना चाहिए महराजा दुरियोधन तकी अलेने के लिए दोड़े और एक कीमती तकी अमंगा कर भीश्म के पास आए भीश्म ने अरजुन की तरफ देखा अरजुन ने तीन तीर संधान कर सिर के नीचे ऐसे मारे के वे आधार बन गए फिर भीश्म ने कहा प्यास लगी है दुरियोधन ने सुर्ण पात्र में शीतल जल मंगा कर हाजिर किया भीश्म ने फिर अरजुन की तरफ देखा अरजुन ने तीर संधान कर प्रिथवी पर मारा शीतल निर्मल जल धारा फूट कर भीश्म के मुह में गिरने लगी पानी पीकर भीश्म ने दोनों पक्षवानों को जाने की आ गया दी और कहा सूर्य के उत्रायन में आने पर वो प्रान छोड़ेंगे अभी आप सुन रहे थे सूर्य कांत तरपाठी निराला के लिखे उपन्यास महा भारत का छठवा भाग भीश्म पर्व मेरी यानि समीर गोस्वामी की आवाज में